हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ फ्लेयर का स्किन ball pen. और बाकी अगर आप पैकेजिंग आप देख ही सकते हो, और ये ब्लू, ब्लैक और रेड कलर के वेरिएंट में आ जाता है। और आज मेरे पास है ब्लैक कलर का पेन, तो फिर अनबॉक्सिंग करके मैं दिखाता हूँ आपको। ये है फ्लेयर का स्किन ball pen. तो देखिए स्किन, इसका नाम इसीलिए शायद रखा गया होगा क्योंकि आप देख ही सकते हो ये कितना ज़्यादा पतला पेन है, बहुत ही ज़्यादा पतला है। और साथ ही ये लाइट वेट भी बहुत है। तो लाइट और मतलब स्लीक डिज़ाइन में तो बहुत बढ़िया लग रहा है क्योंकि स्लीक भी है और पकड़ने में भी इजी हो जाता है पतला पेन। तो और ये ना, ये क्लिक सिस्टम पेन है, आप देख सकते हो इस टाइप का है। और इसकी जो क्लिकिंग की मतलब वो है ना, बहुत ही मतलब फास्ट और स्मूथ है, आप देखो मतलब कोई भी दिक्कत नहीं होती है। और बाकी अगर मैं इसकी रिफ़िल को अगर मैं खोल के दिखाता हूँ आपको तो कुछ ऐसा दिखता है। ये देखिए फ्लेयर इंक टैंक रिफ़िल, ठीक। तो ये रिफ़िल आपको ईज़िली मिल ही जाएगा, और अगर नहीं भी मिलता तो आप कोई भी डुप्लीकेट या आ, समझ रहे हैं ना, उस टाइप के रिफ़िल आप यूज़ कर सकते हो, डुप्लीकेट रिफ़िल। तो बाकी ये Flair ink tank refill Swiss, एकदम छोटा सा रिफ़िल आप देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे थोड़ा सा विजुअल भी दे दिया गया है ताकि आप देख सकते हो कि इनकी क्वांटिटी कितनी है और नहीं है। और ये एक स्प्रिंग है। और बाकी अगर अंदर देखना है तो कुछ इस तरह का है। तो फिर से पेन को अंदर डाल देते हैं। और जैसा कि मैंने बताया पहले भी, फिर से बता देता हूँ, ये ब्लैक, ब्लू और रेड के वेरिएंट में आता है और ये वाटरप्रूफ पेन है। और अगर इसकी मैं प्राइस की बात करूँ तो प्राइस यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्सटी रुपीज़ का है। और बाकी पैकेजिंग इलेवन टू थाउजेंड एटीन की है। तो ये थोड़ा पुराना मॉडल है पेन का, पर है अच्छा। तो अगर आपको गिफ्ट विफ्ट भी करना हो ना तो गिफ्ट के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको लिख के दिखाता हूँ ये लिखता कैसा है। तो ये आ गई हमारे पास एक नोटबुक, और हम अपने इसको ये वाला रेड वाला निकाल देते हैं स्टॉपर को, ठीक। और हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, ये ज़ीरो पॉइंट फाइव की टिप है, मतलब कुछ ज़्यादा मोटी टिप नहीं है इसकी। तो आइए अब मैं लिख के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ज़रा पहली बार मतलब मैंने अभी अभी इसको निकाला ना स्टॉपर को, इसलिए थोड़ा सा चल नहीं रहा था, पर अब देखिए बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चलेगा। इस पेन को मैं पहली पहले भी एक बार यूज़ कर चुका हूँ, बहुत ही अच्छा पेन है, कोई दिक्कत नहीं आती है इसमें। आप चाहे तो एग्ज़ाम वगैरह में भी इसको अगर ले जाना चाहते हो, लिखना चाहते हो तो आप ले जा सकते हो, कोई आपको दिक्कत आएगी नहीं। बहुत ही अच्छा और स्मूथ पेन है, आप देख लो।
आप देख ही सकते हो बिल्कुल ही स्मूथ है। और अगर बिल्कुल आप थोड़ा सा पास में देखो, एकदम ही मतलब जो ज़ीरो पॉइंट फाइव की टिप है और जो कलर भी है, मतलब जो ब्लू कलर है इस पेन का, तो वो थोड़ा आप देख सकते हो बिल्कुल ही डार्क टाइप में है, कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे एक बात तो मैं भी कंफ्यूज हूँ कि मुझे लगा ये ब्लैक पेन है, आप देख सकते हो इसका स्किन भी ब्लैक है, और पर यहाँ पे आप देख सकते हो डिब्बे के साइड में और इस साइड में रेड के लिए रेड बना हुआ है और ब्लू के लिए ब्लू है, तो ये ब्लैक होना चाहिए था, पर पता नहीं इसकी इंक ब्लू कैसे है। और बॉक्स पे भी कहीं लिखा नहीं है कि इसका कलर क्या है, जबकि मुझे लगा था ये ब्लैक पेन है। और जो जहाँ से मैंने ख़रीदा है ना, उसने मुझे ब्लैक ही बताया था, तो पता नहीं। और मैं आ, मैंने अभी आपको बताया कि पहले भी मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ एक बार, तो जब मैंने इसको यूज़ करा था उसमें ब्लैक पेन में ब्लैक था और ब्लू का ब्लू था, तो पता नहीं इस बार क्या है। आ, हो सकता है दुकान वाले ने कुछ रिफ़िल के साथ छेड़छाड़ करी है तो अलग बात है, I don't know. ठीक है, वैसे यार उससे कोई दिक्कत नहीं होती। आप बस ये देखो कि इनकी क्वालिटी वगैरह बिल्कुल एकदम फर्स्ट क्लास है, जो क्वालिटी आपको दिख रही है बिल्कुल ही ब्लू ब्लू कलर कलर एकदम वो है, तो आप इसको एग्ज़ाम वगैरह कहीं भी यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं आपको एक एडवांटेज और डिसएडवांटेज का समरी दे देता हूँ इस पेन के बारे में। और एडवांटेज तो यही है कि आप देख लो इसका मतलब इंक क्वालिटी अच्छी है, लिखता अच्छा है, इसका क्लिक सिस्टम अच्छा है और सब कुछ अच्छा ही है। बस डिसएडवांटेज की अगर मैं बात करूँ, एक बात अभी मुझे अभी तक नहीं समझ में आ रही, ये जब ब्लैक कलर है इसके आउटर कवरिंग मतलब जो बॉडी का कलर ब्लैक है, तो इसमें इंक ब्लू कैसे है? एक कन्फ्यूज़न मुझे ये है। हो सकता है जहाँ से मैंने ख़रीदा है उसने कुछ मतलब रिफ़िल के साथ वो करा हो तो अलग बात है। और एक चीज़ और मैं आपको कहूँगा, ये ना पेन तो हल्का है, वो है, बहुत सही है, पर आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई ग्रिप नहीं है। मतलब आपका अगर समझ लो आप बहुत देर तक लिख रहे हो, मतलब बहुत ज़्यादा देर तक लिख रहे हो, तो कभी कभार किसी किसी को होता है, जैसे मुझे भी है, तो कि बहुत देर तक लिखने के बाद हाथ में थोड़ा बहुत पसीना आने लगता है, तो उसमें क्या होगा, आपका ये पेन स्लिप करेगा। ये इसकी मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ, ये आपका पेन स्लिप करेगा, क्योंकि जब आपके हाथ में ऐसा पानी होगा और ये बिल्कुल ही स्लिपरी है, तो जैसे ही आप लिखोगे ना इस तरह से, तो आपका आ, ये देखो, जैसे आप लिखोगे तो आपका हाथ ऐसे स्लिप करने का वो है, थोड़ा सा इसका ग्रिपिंग प्रॉब्लम है। तो ये मुझे एक डिसएडवांटेज लगा, यहाँ पे कुछ ग्रिप के लिए देना चाहिए था उन लोगों को। तो फ़िलहाल आज के लिए इतना ही। तो अगर आपको ये पेन लेना है तो आप ले सकते हो, सिक्सटी रुपीज़ का अच्छा पेन है, अगर आपको ग्रिप के अलावा बाकी सब सही लगा तो। तो thank you, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Bye bye.